गलत फेहमी में किसे को नहीं होना चाहिए बाद में मुझसे ये मत कहना आज अच्छा अरे सुन लीजिए हमारा RSS वाला परिवार नहीं है जहां पे एक व्यक्ति पूरा का पूरा डिसाइड कर देता है हमारा दूसरा तरीका है टिकेट मिलेगा मेरिट के बेसेस पे मिलेगा जो काम करेगा जो जनता के बीच में रहेगा जो किसानों की लड़ाई लड़ेगा मस्दूरों की लड़ाई लड़ेगा छोटे वियापारियों की लड़ाई लड़ेगा युवाओं की लड़ाई लड़ेगा उसको कॉंग्रेस पार्टी टिकेट देगी और ये हमारा परिवार है तो आपको ये नहीं लगना चाहिए कि किसी के खिलाफ भी discrimination होगा काम करेंगे reward मिलेगा और चाहे कितने भी senior हो कितने भी साल की history हो काम नहीं करेंगे ticket नहीं मिलेगा मैंने कहा ये परिवार है परिवार में अलग views होते हैं हमारा RSS वाला परिवार नहीं है जहां पे एक व्यक्ति पूरा का पूरा decide कर देता है हमारा दूसरा तरीका है हम सब की आवाज सुनना चाहते हैं मगर मीडिया में नहीं बंद कमरों में जैसे परिवार बात करता है वैसे शिकायत है, कंप्लेंट है हमारी internal system है उस system में जितनी भी आपने बात बोलनी है, खुल के बोलिए मगर अगर कोई मीडिया में जाके बाहर बोलता है तो वो Congress Party को damage कर रहा है वो हम accept नहीं करने वाले हैं कल एक बहुत successful meeting बहुत successful meeting हुई और ये आप सब का काम है पूरी Congress Party ने अपनी शक्ति डाली और उसका result, उसका नतीजा आपने देखा तो मैं आप सब को बाहर देना चाहता हूँ इस प्रदेश में Congress Party के बाहर बहुत सारे युवा हैं बहुत सारे नेता हैं बहुत सारे हमारे पुराने workers हैं जो Congress की विचारधारा को मानते हैं समझते हैं और चाहते हैं उन सब को मैं इन्वाइट करता हूँ कि आप Congress Party में आईए आप हमारी विचारधारा को मानते हो आप आओ अंदर आओ और हमारे साथ मिलकर KCR और TRS से लड़ो और तेलंगाने के युवाँ ने आपने पिछले आठ साल देखे आपने तेलंगाना का जो सपना था उसको नश्ट होते हुए देखा आपने तेलंगाना की जो लूट की गई उसको देखा आपका जो पैसा आपके जेब से चाहिए आपके भविश्य को नश्ट किया गया आपने देखा आपको स्कूल, कॉलेज, युनिवर्सिटी, हस्पाताल नहीं मिले और जो पैसा आपको मिलना था वो एक परिवार को मिला यह कॉंग्रेस पार्टी की जिम्यदारी है, मगर यह त्यलेंगाना के युवाओं की भी जिम्यदारी है, कि ट्यारेस को त्यलेंगाना से हटाया जाए तो मैं आपको भी इन्वाइट करता हूँ, ट्यलेंगाना के युवाओं को, कि आप कॉंग्रेस पार्टी में आईए और त्यलेंगाना को बदलने का काम कीजिए सोनिया जी ने आपके साथ त्यलेंगाना का सप्ना देखा था और सोनिया जी ने स्टेट हूड आपको दिया सोनिया गांदी गांद तेलंगाना प्रदलयोक कर्ष्टानी नस्टानी अर्थन जेशकोनी तेलंगाना करण करने तेलंगाना राष्टानी यह थी में तलंगाना की जनता के साथ आपके सपने को पूरा करना चाता हूँ और इसलिए जहां भी मेरी जहां भी आप मुझे भेजना चाहते हूँ आप मुझे बुलाओ और मैं अंदुके मेरना यकडिक रामना येपड रामना मी तो कदम कदम करची इपोरा तनलो ममेकम होता हूँ अंजे परी संदर पंगाते लिए इस्ता हूं नहीं अंत में फिर से दोरा ना चाहता हूँ मेरिट के बेसिस पे मिलेगा हडरबाद में बैठकर नहीं मिलेगा ये गलती मत कीजिए हडरबाद में मत बैठिये दिल्ली बिलकुल मत आईए वो बैकफार करता है उल्टा जाता है दिल्ली तो छोड़ दीजिए हडरबाद छोड़ दीजिए गाउं में जाईए सडकों पे उतरिए और काम कीजिए आप सब बड़े केपबल लोग हो कोई कमी नहीं है टिकेट आपको जंता देगी तो आपको उधर जाना है मैं जानता हूँ कि हज़रबाद में बिर्यानी बहुत अच्छी है मगर आपको अब हैदरबाद छोड़ना पड़ेगा गाउं में सडकों पे जाना पड़ेगा जंता के साथ आप खड़े होगे कॉंग्रेस पार्टी चुनाव जीतेगी और यहाँ पे तिलंगानों को बदलने का काम शुरू होगा मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करता हूँ और एक बार फिर आप सब को कॉंग्रेस के नेताओं को और कॉंग्रेस के हर कार्यकरता को और जो हमारे एन्रोलर्स हैं जिन्होंने बहुत बढ़िया काम किया है आप सब को दिल से धन्यवाद करता हूँ नमस्का झाल झाल